वेल्कम तू मैं चैनल प्राज निव्ज हिंदी लेटेस अपडेट के लिए लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर डीजिये थैंक्यू गाइस मुझे ऐसा बताए गया है कि भारत में मुसल्मान बहुत परेशान थे उन्हें बहुत तंग किया जा रहा था इसलिए जो बड़े थे जो उस ताइम के लीडर्स थे उन्होंने सूचा कि मुसल्मानों की अपनी एक अलग से एक अलग कंट्री होनी चाहिए जहां पर वो अपनी मर्जी से रह सके आज के 2020 के पाकिस्तान में मुझे क्या समझ जाती है मुझे ये समझ जाती है कि पाकिस्तान ने लगता है इसलाम के नाम पर लड़ने के लिए बना था इसलिए कि हमारे है कोई शिया है कोई सुनी है कोई बरेलवी है कोई कुछ है लेकिन कोई भी इनसान नहीं है हम किसी को इनसान समझते ही नहीं है हर कोई हमारे हिसाब से काफिर है यहां पर पाकिस्तान में इस वक एक अल्ला का इसलाम चल रहा है और एक मौलवी का इसलाम चल रहा है जो मुल्ला माफिया है वो हमें हर तरहां से ये बताती है कि जी जो दूसरे फिरके के लोग हैं वो असल में काफिर हैं और सिर्फ और सिर्फ एक हम ही हैं जो मुसल्मान हैं सिर्फ अपने आपको मुसल्मान बताते हैं और Islam की किसी चीज़ को फॉलो नहीं नहीं लिख़ा घर ले एंस предлож К가 जाया WA को पृनिः लीकेज़andır नहीं बहुत को दख्य करते हैं क्योंकि मुझे पसंद ही नहीं कि मैं इस तरह के से बताओं और क्या कहना है और क्या नहीं यह एक अजीब किसम की चीज़ है जो आपको पाकिस्तान में ही सरी देखने को मिलेगी और यह मुल्ला का जो इसलाम है यह आपको हर तरह से यह बताने की कोशिश करता है कि आपने की नहीं है उन मुल्ला हजरात की है वह आपको बताएंगे कि आप इससे बात करो आप इससे बात ना करो आप यह करोगे तो आप काफिर हो जाओगे और किसी तरह की बहुत सारी चीज़ें जो आप लोग ट्विटर पे भी देखते रहते हैं जो कमेंट्स आते हैं मुझे ब पाकिसानी फॉलोवर्स जो आते हैं उनको मेरी बाते या तो समझ वे नहीं आती या वो उनको हजन नहीं कर पाते तो अब्यस्ली उनके लिए उनके हिसाब से में काफिर हो जाती हूं और उनके हिसाब से जो हुझे मार देना चाहिए तो वो इसी किसम की कमेंट्स करते हैं भण हम करते हैं वह दोने भार ऊसृति नहीं जाते हैं छलेगी हम हादए दुबारा से उसके उपर के घी हमारे दो हो जो है वो काफिर काफिर गेंगी चलती रहती है उसमें अम मीनौरिटी को हम भाहत नाला लगाते हैं जिह आधर हम यह मांधिमानलिटी का ही ख blijता ज़न स आपने मेल स्ट्रीम मीडिया में माइनॉरिटी के हवाले से चाहें, वह बहुते लोग में कहते हैं, यह मत कहा करो, तो जो हमारे नॉन मुसलिम लोग रहते हैं, जो हिंदू हैं, क्रिस्चिन हैं, पार्सी हैं, यह किसे खेंचे से भी फिरके से उनका तालुक है, जिस भी रिल मेली मुसलिष्ट, कोई फिल्म-प्र, इसना सफून प्र, कोई बड़ा जर्नलिस्ट, कोई बड़ा टी वी एंचर, बड़ा चोटव, अधिर माँटियों आप तकियसे लूटे हैं, और øकस्ना से खेंचिनगे। जानी इसलाम से हटके आपको कोई भी आपको नजर नहीं आएगा उसकी क्या वज़ा हो सकती है जाहिर हम उनको एजस सेकंड किलास सिटीजन ट्रीट करते हैं हम उनके साथ यहां तक है हमारे किर्केटर की भी एक खबरे आ चुकी है कि वो जो है वो जो हिंडू किर्केटर थे उनके साथ खाना खाना पसंद नहीं करते थे और एक अजीव सी बात है कि इस तरह का रवया हमारे हैं है और उसके बाद हम चोड़े होकर और बाकी सब कंट्री इसके ओपर इतरास करें हो तो इन्होंने तो मुसल्मानों के साथ बड़ा जिन किया हुए उन्होंने तो मुसल अन्हों के साथ बड़ा गलित किया हुए हमारे आप कहीं जो है वह आपको business community में हो मीडिया हो politicians कहीं पर भी आपको जो हे वो किसी बड़ी सीड के ओपर चले मान लिया कि हमारे सदर और वजीर आधम जो है वो नहीं बन सकते है और बीचीफ और जो है वह नौन मुसलिए नह बने के यहां कि बने तो हैं मगर वह कुछ करते नहीं इसलिए कि जाहिर वो डरते हैं वह माइनौरिटी में हैं वह कम है तादाद में और जो मिजॉरिटी है उनको हर तरह से दबाती है एक मंदिर बनने का यहां पर चर्चा हुआ था उसके बाद थोड़े दिन बाच्चित होती रही फिर जी वो कॉर्ट ने भी पर्मिशन दे जी सब कुछ हो गया लेकिन उसके बाद आज तक उसके ओपर दूसरी इंट रखने की हिमत किसी नहीं दिखाई यह है जो आप कहते है है अचलाई के लिए यह ह कटे जी अधी है और भड़ा हम क्या है थांट करते लिए जैसे दूनंतेर तरहा होता है हम थाइसए जुर्ष नहीं तो पीजा की फ्रेंचाइज हैं उसके उपर ना तो उनसे कोई पेपर वांगे गए ना उनसे कोई नवाशनी की तना से का गए के जी बिल कड़ो ना उनसे कुछ और कहा गया उन्होंने फिल भी एक पदनी दिखावे के लिए एक रेजिगनेशन दे दिया जिसको प्राइम सब्सक्राइब लगए काम करते हैं और आप आज़र भी काम करते रहे लेकिन अगर यही चीज एक छोटी से छोटा चोटा करफिशिन क्या चोटी पकड़ी जाती है तो पुलिस वाले जो थाने में ले जा ले जाकर उस आदमी के हाथ पाउं तोड़ देते हैं ये बात साव अगर पिजाता है तो आप उसको थाने में ले जाके इसका बारते हैं कि उस बचारे की चीखा निकाल जाते हैं और उसके लिए बचना मुश्किल हो जाता है तब आपको को फ्याल नहीं आता लेकिन हाँ एक X आर्मी मन जो है जो जिसने इतने जादा जिसकी पीजा फ्रेंचाइस नेकल आई है वो आपको न चोड नज़र आ रहे न डाको नज़र आ रहे न उस नज़र आ रहे आप से कहने नहीं नी जी उसी के ऊपर केस बनाने की बाते कर रहे हैं और उसी को आप गदार बता रहे हुสर्दार होता क्या है皮दारी यह नहीं होती है यह को तो बस ना आपकी वावआ करें आप तो बहुत ही जबर्दस किसम का काम किया है, फिर हम वापिस आते हैं मुला ब्रिगेड की तरह, जो मुला हैं, उन्होंने पूरे पाकिस्तान में अपना एक कर रखा है, अपना एक जो कहना चाहिए, तरा धंका के रखा हुआ है, और वो एक और अपनी मोहिम और अपना जादा तो बोलोग मजबूत हैं, अला है उनकी तादाद जादा नहीं है, लेकिन उतने मजबूत हैं, और हमाने लोग इतना डरते हैं, लेकिन मुझे यह पूछना है, यह मुला जो है, इनको बड़ा बड़ा बुरा लगता है, कि कोई नॉनमस्लिम जो है, उसने किस तरीक से जो है, वो अपना मंदिर बनाने का सोच भी लिया, हिम्मत भी कैसे हुई उनकी यह सोचने की, यह तो वो सोच लेते हैं, लेकिन उनको यह ख्याल नहीं आता है, यह वही मुला है, जो बैठ के मस्जिदों में, और जो बैठ कर जो मदर से होते हैं, उसमें चोटे-चोटे साब की पार्टी के बार, जो मुला है, मुफ्ती, मेरे ख्याल है, मुफ्ती किफाइट, उनों ने भी जो है, वो एक रेपिस्ट जो उनका रिष्टेदार है, उसको कितने दिन चुपा के रखा, और अब वो दुबारा से पूरे धडलने से पूरी बहरती के साथ आके टीव चा Mainten advia क की तो ने रहे हैं आई और यह कह रही होते हैं कि हम यह कर देंगे, गर्में गणे गरा देंगे, हम अपनी हुकूमत ले आएगःँ कि शेहरा माता हो ज daíकि कि शेहरा कि कहा चली जाती है, तर बहरत हैं। आज आड gözे बात लेके। आज समी आड एन झी मर्न डेन भीऻा गर आज सी हाम अट ढूड खर्टे ले ले लिए let इनना एंग है लो माब्ट कहुंगे जब इतने सारी दुन आज जांड ञेक रखा है अज सारी दुनिया से इकर्जा लेकर रखा है तैंसरूर पाकेसान हम फोर्ट दीन के रिए सब प्रस भाई quasिते हैं आपने हो už प्रक्राइम मिनिस्टर हो जो हम जुथ हो जा जबने पैसे मिर्फ अन्सवर चाहँ करना हिसे उसमें पर हमें क्यों करते हैं कंमाल करते हैं कमाल है पंडेजी by तो बहुत होगी तो लेकिन आप लोゲों का शूट हो दिमांग मेरे ni चाहि leक्ता है क्या ऊच्या इना क्यूट करना ज्यूक आप लोग